दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो जरा ध्यान से सुनिएगा। कल शुक्रवार का दिन है, इसलिए इस सप्ताह जो भी आपने पैसा कमाया है नौकरी में, धंधे में या शेयर मार्केट में, उसके लिए श्री चार्ट महालक्ष्मी जी को धन्यवाद जरूर दीजिएगा, उनका आशीर्वाद प्राप्त कीजिएगा। साथ में यदि हो सके तो अपने मित्रगणों को श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की महिमा के बारे में अवगत करवाएं। साक्षात रूप में श्री महालक्ष्मी जी अगर कहीं दर्शन देती हैं तो सवा नौ से साढ़े तीन बजे के बीच चार्ट पर देती हैं। उनकी कृपा हर व्यक्ति का कल्याण करेगी, निश्चित रूप से मानिए। रही बात दोस्तों इस वीडियो की, तो हम छह खबरें लेके आए हैं, सभी एक से बढ़कर एक हैं, आपको सुनकर मजा आएगा। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं Tesla की कार की। तो भैया इलॉन मस्क की हमने कई बार आलोचना करी है, लेकिन कार उन्होंने अव्वल दर्जे की बनाई है। और आप देख लीजिए कार को भाई साहब 200 से 250 फीट ऊपर से पटका गया नीचे। कार भाई साहब तहस नहस हो गई, आप स्वयं देख लीजिए। लेकिन कार के अंदर बैठे हुए चारों लोग सुरक्षित हैं। जो ड्राइवर है उस पर केस चल रहा है कि भैया जी तुम क्यों ये लोगों को मारना चाह रहे थे अपने परिवार के, तो वो केस चलता रहेगा। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि चाहने पर भी, एक्सीडेंट जानबूझ के करने पर भी कोई भी हताहत नहीं हुआ। Tesla की कार सेफ्टी के मामले में अव्वल है, उसका जीता जागता उदाहरण हमारे सामने पेश है। इलोन मस्क साहब को सलाम कि उन्होंने इतनी बेहतरीन सेफ्टी के हिसाब से कार बनाई है। इसी बीच दोस्तों आसाम के जो मुख्यमंत्री साहब हैं उनका कहना है कि साहब मदरसों में अगर बाहरी राज्यों से कोई भी टीचर आता है तो उसका पुलिस वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा उसे। तो भाई साहब ये जो कानून और व्यवस्था होता है ये राज्य का विषय है, राज्य सरकार तय करे कि किसको पुलिस स्टेशन आना है या नहीं। Owaisi को दिक्कत है भाई साहब कि भैया भारत में ऐसा क्यों हो रहा है, तो भाई साहब सुप्रीम कोर्ट है आपके लिए, हाई कोर्ट है आपके लिए, चले जाइए भाई साहब, आप तो बड़े जानकार पढ़े लिखे व्यक्ति हो। कहने का मतलब यह है कि भैया फालतू में विवाद हो रहा है, और विवाद इसलिए नहीं हो रहा है कि पुलिस वेरिफिकेशन करवाना है, विवाद ये हो रहा है कि मदरसों को आधुनिक बनाया जा रहा है। इन्हें भी पता है कि अगर मदरसों में आधुनिक शिक्षा प्रदान की जाने लगी तो जो जहर ये फैलाते हैं उसमें इन्हें दिक्कत आएगी, इसलिए इनके पसीने छूट रहे हैं। साथ में दोस्तों जब से Imran Khan साहब का ऑडियो लीक हुआ है तब से भैया बहुत भड़ास निकाल रहे हैं, कह रहे हैं कि बाजवा तो हमें मरवाना चाहते थे, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमने बाजवा को जो है एक्सटेंशन दिया, अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। अरे भैया इतना सब कुछ पता था आपको जब आप प्रधानमंत्री थे और बाजवा जब आर्मी चीफ थे तो हटा देते उन्हें। तो भैया अब जो है फालतू में खेसियानी बिल्ली की तरह खम्बा नोच रहे हो, फालतू में अपना और दुनिया भर का टाइम बर्बाद कर रहे हो, और तो कुछ उनसे हो नहीं पाता भाई साहब। रही बात पाकिस्तान के वित्त मंत्री साहब की, तो उनका स्टेटमेंट है कि हमारा विदेशी मुद्रा भंडार खत्म ना हो, इसका ठेका हमने दे दिया है Saudi Arabia को और China को, वो सुनिश्चित करेंगे कि हमारे विदेशी मुद्रा भंडार में कुछ कौड़ियां पड़ी रहें।
भाई साहब, इनके नए नवेले सेना अध्यक्ष Saudi Arabia गए हुए हैं अभी। Saudi Arabia के क्राउन प्रिंस ने अभी तक उनको मिलने का समय नहीं दिया। भाई साहब, ये स्थिति है। थोड़े सालों पहले तक तो भाई साहब सेनाध्यक्ष पाकिस्तान का जाता था तो भैया Saudi Arabia के जो राजा थे वो गेट के बाहर आके रिसीव किया करते थे। अपनी इतनी बुरी फजीयत कराने के बावजूद इनके दिमाग का बल्ब नहीं जला है। और दोस्तों देख लीजिए, खुद के पास नहीं है पैसे, बद से बदतर हालत हो रही है, लेकिन भारत की बर्बादी के सपने देखना नहीं छोड़ेंगे। इनकी जिंदगी का एक ही मकसद है, खुद मर जाएंगे लेकिन भारत को जीता हुआ नहीं देख सकते। इसी बीच दोस्तों रूस के Arctic से बहुत अच्छा तेल निकलता था, लेकिन भाई साहब इस पर भारत को हाथ तक रखने का मौका नहीं मिलता था। पूरा का पूरा टॉप क्वालिटी तेल यूरोपियन देश खा जाते थे। लेकिन भाई साहब अब तो उन्होंने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है, प्रतिबंध लगा दिए हैं, खरीद नहीं सकते वो Arctic oil. तो भैया भारत आ रहा है, अच्छा तेल आ रहा है, सस्ते दाम पर आ रहा है। ना सिर्फ ये क्वालिटी वाला तेल है बल्कि इससे पेट्रोल डीजल निकालना आसान भी पड़ता है, रिफाइनरी का काम भी थोड़ा सा आसान हो जाता है। इसलिए भाई साहब भारत ने रूस से कह दिया है कि नेकी और पूछ पूछ, आपके पास अच्छा तेल है, हमारे पास डिमांड है, भाई साहब भेजो दबा के, क्या दिक्कत है, जिसको बुरा लग रहा है लगने दीजिए। रही बात दोस्तों हिंदुस्तान पेट्रोलियम, इसके पेट्रोल पंप पे आप सभी ने पेट्रोल डीजल भरवाया है, आपको जानकारी है इस कंपनी के बारे में। ये ऑयल मार्केटिंग कंपनी है, आज तक इसको जाना जाता था प्रदूषण फैलाने के लिए, क्योंकि पेट्रोल डीजल जलाने से धुआं धक्कड़ निकलता है। लेकिन अब इसी HPCL ने किया है एनटीपीसी ग्रीन के साथ एग्रीमेंट, दोनों मिलकर रिन्यूएबल फील्ड की एनर्जी में आगे बढ़ेंगे। और एनटीपीसी ग्रीन तो अभी दो दिन पहले हमने कवर करी थी कि भारत में पहली बार इस कंपनी ने घरेलू गैस में जो एलपीजी का हम इस्तेमाल करते हैं उसमें हाइड्रोजन की ब्लेंडिंग, हाइड्रोजन मिलाना चालू कर दिया है। अभी जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम उतर रही है renewable energy की फील्ड में, इससे HPCL को बेहतर वैल्यूएशन मिलने में आसानी होगी शेयर मार्केट में। तो हमेशा आप देखिए कि ऐसी कंपनी जो नॉर्मली प्रदूषण फैलाती थी, अगर वो renewable energy की फील्ड में जाने लगे तो भैया उसके शेयर के दाम बढ़ाने में ये घटनाक्रम मददगार होता है। यहाँ हिंदुस्तान पेट्रोलियम खरीदने बेचने की राय टिप रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको हम एक अप्रोच बता रहे हैं, आपको सिखाया हुआ है, अभी तो सिर्फ रिवाइज कर रहे हैं। साथ में दोस्तों जब नए रिटेल ट्रेडर को पता पड़ता है ऑप्शन के बारे में और जानता है वो कि साहब ऑप्शन प्रीमियम बहुत सस्ते होते हैं, तो उसके दिमाग का बल्ब जल जाता है। वो समझता है कि हमने भैया बहुत बड़ा आविष्कार कर लिया कि ये तो बहुत सस्ते में काम हो जाएगा। लेकिन भाई साहब ये जो सस्ता ऑप्शन होता है इसका सबसे बड़ा दुश्मन समय होता है। भाई साहब कुछ भी ना हो मार्केट में, ये समय आपके सस्ते ऑप्शन के पूरे प्रीमियम को चाट मार जाएगा, खा लेगा। तो भैया समय को अपना शत्रु नहीं बनाना है, हमें समय को बनाना है अपना मित्र। और भी बेहतर होगा अगर ये समय हमारा नौकर बन जाए, और ये संभव हो जाएगा आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स में एक बार पढ़ने के बाद थीटा का कॉन्सेप्ट। साथ में शेयर मार्केट में भी गिरावट आ रही है तो उस गिरते हुए मार्केट में पैसा बनेगा आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से, जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स कोर्स में।
और यदि आप शेयर मार्केट में एंट्री कर रहे हैं तो शुरुआत कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के माध्यम से, जिसमें हमने पढ़ाई है सदाबहार बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी। तीनों कोर्स एक से बढ़कर एक है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी लिंक, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद। जय श्री राम।